फ़िल्म का एक्शन तट पर चल रहा है। इस सीन में एक युवती समंदर में स्नॉर्कलिंग और स्विमिंग करती नज़र आ रही है। यह देखने के बाद कि वह क्या कर रही थी, भिक्षुनियों ने उसे उस तरह से आगे बढ़ने से मना किया। वे उसे रोकने का भी प्रयास कर रहे हैं। इस युवती के नाम का उल्लेख यहाँ किया गया है। मैरी उसका नाम है और वह अपने जीवन का हर दिन ऐसी व्यर्थ गतिविधियों में भाग लेती है। तो उसे सजा भी मिलती है। दरअसल, मैरी फ्रांस के राजा लुई की बेटी है। मैरी के पिता लुई एक स्वयंभू व्यक्ति थे। उसने स्वयं अपनी बेटी का पालन पोषण नहीं किया, बल्कि उसे एक पुजारी को दे दिया। इसलिए नन उस समय से उसकी देखभाल करती थी। इसके बाद शहर का नज़ारा दिखाया जाता है, जहाँ राजा लुई एक महान युद्ध जीतकर फ्रांस वापस लौटता है। उसके प्रतिद्वंद्वियों द्वारा भेजे गए एक व्यक्ति ने जीत के जश्न में उसे बंदूक से गोली मार दी। इस पर राजा लुई की पुष्टि होती है, कितनी भी शक्ति प्राप्त कर ले, लेकिन वह इंसान ही रहेगा। एक इंसान के रूप में वह भी नश्वर है। लेकिन राजा के वैद्य ने उससे कहा, अमरता पाने के लिए तुम्हें मत्स्यांगना को पकड़ना होगा। वे कहते हैं, मत्स्यांगना की शक्ति से मैं तुम्हें अमर बना सकता हूँ। तो राजा मत्स्यांगना को पकड़ने के लिए समुद्र के बीच अपने विशेष मछुआरे को भेजता है और इस मछुआरे के कप्तान का नाम यवेस है। वह मत्स्यांगना और मत्स्यांगना के एक जोड़े को पकड़ने में सफल हो जाता है, लेकिन वे सिर्फ़ मत्स्यांगना चाहते थे। सो वह अपने दल को आज्ञा देकर फिर से मरमन को समुद्र में भेजता है। वह स्वयं उस मत्स्यांगना को लेकर महल में लौट आता है। लुई यह खबर पाकर बहुत उत्साहित हो जाता है, लेकिन उसका पुजारी इस पर असंतुष्ट रहता है, क्योंकि वह इस तरह के कृत्य को अपराध मान रहा था या कुछ और नहीं। लेकिन डॉक्टर पर कुछ असर नहीं हो रहा था, बल्कि उनका मानना कि कि वह सूर्य ग्रहण के दिन मत्स्यांगना के हृदय से राजा को अमर बना देंगे। पुजारी भी उसे अपनी बेटी को महल में ले जाने के लिए कहता है। तब राजा पुजारी की बात मान जाता है और पुजारी मैरी को ले जाने के लिए वहाँ पहुँचता है। वहाँ जाकर उसे पता चलता है कि मैरी एक बेहतरीन संगीतकार है। पुजारी बाद में मैरी को जगह में लाता है। यह पहली बार है कि उसने महल की झलक देखी है, तो वह सब देखकर बहुत हैरान और खुश थी। लेकिन राजा लुई अभी भी दुनिया के सामने इसे गुप्त रखता है क्योंकि मैरी उसका खून है। तो पुजारी मैरी को एक नौकरानी के साथ एक छोटे से कमरे में भेजता है। मैरी की नौकरानी उसे वहाँ के पूरे महल का दौरा करा रही है। हर कोई मैरी को शक भरी निगाहों से देख रहा था। कुछ लोग उस पर हंस भी रहे थे क्योंकि वह इस समय अजनबी थी। वह यहाँ अतिथि के रूप में आई थी और किसी को नहीं पता था कि उसे राजा के महल में क्यों लाया गया था।
मैरी इसके पास जाकर फव्वारा देख रही है। इस बीच राजा लुई वहां आता है। भ्रमित होकर मैरी पानी में गिर जाती है। राजा की बेटी के रूप में राजा उसे अपने कोट पर डाल देता है। फिर वह कप्तान यवेस दिखाई देता है जो उस मत्स्यांगना को लेकर उस स्थान पर पहुंचता है। और राजा अमर होने के इतने पागल हो रहे थे। वह केवल डॉक्टर की बातें सुनता है, पुजारी की नहीं। वह केवल डॉक्टर की सलाह को ही सबसे अच्छा समझता है। बाद में जब राजा मत्स्यांगना को देखने जाते हैं, तब उसे पता चलता है कि मत्स्यांगना की हालत सबसे खराब है, क्योंकि वह बहुत डरी और सहमी हुई थी। न तो वह पानी की सतह पर नहीं आ रही भोजन ले रही थी। तब वह डॉक्टर कहता है, इस मत्स्यांगना का सूर्य ग्रहण तक जीवित रहना अनिवार्य है, वरना वो कभी नहीं होगा जो हम चाहते हैं। हम अपने मिशन को कभी पूरा नहीं कर पाएंगे। उन्हें मरमेड को जिंदा रखते हुए किसी न किसी तरह से कुछ न कुछ खाने के लिए मजबूर करना होगा। लुई ने डॉक्टर को धमकाते हुए कहा, तुम मत्स्यांगना की देखभाल करोगी, नहीं तो आपको विकट परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा। कमरे में मैरी दिखाई दे रही है जो संगीत का अभ्यास कर रही है, लेकिन उसे लगता है कि कोई उसे अपने पास बुला रहा है एक आवाज के माध्यम से, तो वह उस आवाज का पीछा करने लगती है। आवाज के बाद वह उस गुफा में पहुंचती है जहां उन्होंने मत्स्यांगना को कैद किया था। वह मत्स्यांगना मैरी को देखकर बाहर आती है। मैरी मत्स्यांगना के साथ बात करने की कोशिश करती है। वहीं वह मछुआरा कप्तान यवेस और वह मैरी पर अपना गुस्सा बहुत ज्यादा दिखाता है। वह उससे पूछता है, तुम यहाँ क्यों और कैसे आए? मत्स्यांगना के पास मत जाओ। तब मैरी घोषणा करती है कि मैं यहाँ अपनी इच्छा के अनुसार नहीं आई हूँ, लेकिन मेरे संगीत की आवाज़ सुनकर मत्स्यांगना ने खुद मुझे यहाँ बुलाया है। कैप्टन यवेस उसकी बात सुनकर हैरान रह जाता है। अगले दिन यह देखा जाता है कि मैरी वही संगीत बजा रही है। फिर वह संगीत भी लुइस को इतना पसंद आता है, तो वह पुजारी को आज्ञा देता है, मैरी को जल्दी से महल के हॉल में लाओ। जब मैरी को महल में लाया जाता है तो सभी लोग उसे घूर रहे होते हैं। अब राजा लुई भी अपनी बेटी को घूर रहा है। वह अभी भी लोगों के सामने यह खुलासा नहीं करता है कि मैरी मेरी बेटी है। बाद में वह उसे नृत्य सिखाना शुरू करता है। फिर वह अपनी पत्नी को अपनी बेटी के चेहरे पर देखने लगता है। यह देखकर राजा लुई इतना चौंक गया और रुक गया। बाद में पता चलता है कि मैरी अपना अधिकांश समय मत्स्यांगना के साथ बिताती थी। इसके चलते मत्स्यांगना की स्वास्थ्य स्थिति भी अब ठीक हो गई है। इस दौरान मैरी और कप्तान यवेस दोस्त बन जाते हैं। वे अंतरंगता विकसित करते हैं। एक दिन डॉक्टर सब देखता है, इसलिए वह अपनी आगे की प्लानिंग शुरू करता है। लुई अपनी बेटी के साथ उसी बगीचे में जाती है जहां वह अपनी पत्नी या मैरी की मां के रेखाचित्र बनाते थे।
अब लुई भी उसे समझने की कोशिश कर रही थी, अपनी बेटी के साथ ज़्यादा समय बिता रही थी। राजा के महल में एक अतिथि भी है जो फ्रांस का एक बड़ा व्यापारी था। अब राजा उस मेहमान की मदद करता है और अपने पिता की संपत्ति का मालिक होता है। वह अतिथि मैरी की झलक तब देखता है जब राजा सबके सामने उसका प्रचार कर रहा होता है। लेकिन मैरी यवेस को देख रही थी। तब वह अतिथि कितना ईर्ष्यालु अनुभव करता है। उसे यह बिल्कुल भी नापसंद है कि मैरी को यवेस पसंद आने लगी है। यहाँ ज्ञात होता है कि अतिथि को मैरी भी पसंद थी। तो रात में उस मेहमान और यवेस के बीच विवाद शुरू हो जाता है। फिर मैरी दिखाई देती है जो फिर से मत्स्यांगना के पास वापस आती है। इस समय वह पानी में चलती हुई मत्स्यांगना को भी छूती है। मरमेड को भी मैरी पसंद थी और उसे उस पर भरोसा था, जिसे वह किसी भी कीमत पर नुकसान नहीं पहुँचा सकती। इस बीच यवेस भी वहाँ पहुँच जाता है। वह मैरी को ऐसा करने से रोकता है, क्योंकि यह उसके लिए इतना हानिकारक साबित हो सकता है। लेकिन मैरी उसे अनदेखा करते हुए पानी से बाहर नहीं आती है। लेकिन यवेस मैरी को जबरदस्ती पानी से बाहर निकालता है। मैरी घोड़े पर सवार होकर आने वाले दिन यवेस के साथ बाहर जाती है। वे जंगल में दौड़ रहे हैं। घोड़े से नीचे गिरते समय अचानक मैरी घायल हो जाती है और उसका एक हाथ बुरी तरह फ्रैक्चर हो गया है। डॉक्टर ने उसकी बांह की समस्या का निदान करने के बाद सुझाव दिया, हम उसकी बांह काट देंगे। लेकिन मैरी बहुत परेशान है। वह ऐसा नहीं करना चाहती थी, क्योंकि उसे ईश्वर में विश्वास है कि वह उसे सुधार देगा और वह उसे कभी पीड़ित नहीं होने देगा। तो लुई डॉक्टर से कहता है, आप अभी ऐसा नहीं करेंगे, रात तक इंतजार करना होगा। मरमेड को रात में देखा जाता है जो यवेस के साथ बात करना चाहता है और वह उसे मैरी लाने का अनुरोध करती है और यवेस भी उसे समझता है वह क्या कहना चाह रही है और वो भी वही करता है। वह तुरंत मैरी को मत्स्यांगना के पास लाता है। वह उसे मत्स्यांगना के पास ले जाकर पानी में भेजता है। मरमेड मैरी के चारों ओर तैरते हुए मैरी को मंत्रमुग्ध करना शुरू कर देता है। नतीजतन मैरी पूरी तरह से ठीक हो गया है। दरअसल मत्स्यांगना में हर घाव को ठीक करने की शक्ति थी। आने वाले दिन मैरी को पूरी तरह से ठीक होते देख सभी लोग हैरान रह जाते हैं। वह डॉक्टर और पुजारी को बीती रात हुई पूरी घटना के बारे में बताती है। यह सुनकर डॉक्टर उनकी बातों पर पक्के हो गए। इसका मतलब है मत्स्यांगना को मारना। लेकिन वे सभी मैरी से झूठ बोलते हैं कि वे रोगग्रस्त फ्रांसीसी लोगों को ठीक करने के लिए मत्स्यांगना लाए हैं। मैरी भी सोचती है कि ऐसा करने के बाद वे मत्स्यांगना को रिहा कर देंगे। बाद में मैरी यवेस के माध्यम से जानता है कि मत्स्यांगना फ्रांसीसी लोगों के लिए नहीं बल्कि राजा के लिए लाया गया है। यह मैरी के लिए समझ से बाहर है। फिर दोनों बातें करने लगते हैं। मैरी यवेस से पूछती है, आप उस मेहमान से नफरत क्यों करते हैं?
यवेस बताता है, क्योंकि उसने मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर मुझे कैद कर लिया था। तब यवेस मैरी को एक बहुत ही आकर्षक दृश्य दिखाता है। वे धीरे धीरे एक दूसरे के साथ घनिष्ठता पैदा कर रहे थे। मैरी यहाँ यवेस से कहती है, मेरी इच्छा है कि आप उस मत्स्यांगना को जल्द से जल्द रिहा कर दें। वहाँ के महल में राजा लुई दिखाई देता है जो अतिथि को पुकारते हुए कहता है, वह मैरी मेरी बेटी है, और वह उस मेहमान को मैरी से शादी करने के लिए कहता है। अब उस मेहमान को पहले से ही मैरी से लगाव है, इसलिए वह जल्दी से इस बात से सहमत हो जाता है। लेकिन पुजारी को अभी भी राजा का यह फैसला पसंद नहीं आ रहा है। वह राजा लुई को सुझाव देता है, आपको मैरी की वसीयत एक बार के लिए पट्टे पर पूछनी चाहिए। लेकिन इसका राजा पर कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि मैरी इस शादी के लिए तैयार है या नहीं। पुजारी आक्रामक होने के बाद लुई से कहता है, वह तुम्हारी बेटी है, आपको इतना आत्ममुग्ध नहीं होना चाहिए क्योंकि यह क्रिया आपको एक अच्छा राजा बना सकती है, लेकिन एक अच्छा इंसान नहीं। दूसरी तरफ मैरी फिर से मत्स्यांगना से मिलने जाती है और मत्स्यांगना उसे पानी में तैरने देती है, उसे उस पर बैठने देती है। मैरी को इसके जरिए खूब मजा आता है। जब मैरी पानी से बाहर आती है तब राजा लुई उसे अपने पास बुलाता है, जहां वह उसे यह रहस्य बताता है कि तुम मेरी बेटी हो। वह उसे एक लॉकेट भी भेंट करता है। इसमें उनकी मां की एक फंसी हुई फोटो है। राजा लुई मैरी से कहता है कि आप अपनी मां के समान हैं, नहीं तो तुम्हारा स्वभाव भी तुम्हारी मां जैसा ही है। उसने भी कभी किसी की आज्ञा नहीं सुनी। इसके अलावा राजा बताता है कि मैं आत्ममुग्ध व्यक्ति हूँ। वास्तव में उस समय तुम्हारी माता का देहांत हो गया था जब आप जीवन में आए, लेकिन मैं तुम्हें अकेले नहीं ला सका, सो मैंने याजक पर भरोसा रखते हुए तुझे छोड़ दिया था, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ इस राज्य का प्रबंधन नहीं कर सका। आगे वह बताते हैं कि फ्रांस की आर्थिक स्थिति अभी ठीक नहीं है। अगर मैं तुम्हारी शादी उस मेहमान से करवा दूं तो उसका सारा पैसा हमें मिल जाएगा। यह सुनकर मैरी का दिल टूट गया। पिता से नाराज होकर वह चली जाती है, लेकिन मैरी का गुस्सा रवैया लुई को एक हद तक भी प्रभावित नहीं कर रहा था। मैरी रोते हुए उस जगह को छोड़ देती है। इसके विपरीत पुजारी को देखा जाता है कि मत्स्यांगना के पास कौन जाता है। वह मत्स्यांगना के साथ हो रहे अन्याय और क्रूरता को नापसंद कर रहा था, इसलिए वह डॉक्टर को समझाने की कोशिश करता है, उसके पास जाता है, लेकिन डॉक्टर के पास था इसलिए वह अपने एक शब्द पर ध्यान केंद्रित नहीं करता है। वह उसे बीमार कहते हुए उस जगह से निकाल देता है। वहां मैरी दिखाई देती है जो अपने कमरे से भागने की कोशिश कर रही है, लेकिन राजा लुई ने उस पर नजर रखने के लिए उसके दरवाजे पर पहरेदारों को नियुक्त किया था। तो वह खिड़की के रास्ते मत्स्यांगना से मिलने जाती है, जहां मत्स्यांगना दर्शन दिखाने की अपनी शक्ति से उसे बीता हुआ समय दिखाती है। यवेस ने उसे और उसके परिवार को कैसे पकड़ा था, लेकिन मैरी ने इस दौरान नोटिस किया कि यवेस दिल से अच्छा है।
और वह अपनी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं बल्कि मजबूरी में काम कर रहा था। अब पुजारी चिंतित है, यह देखकर राजा लुई अमर होने के लिए अपने होश खो रहा है। इसलिए वह राजा को समझाने की कोशिश करता है। जब राजा पुजारी की बात नहीं मानता, फिर पुजारी अपनी नौकरी छोड़कर चला जाता है। दूसरी ओर यवेस अपने दोस्त के साथ डॉक्टर की योजना के बारे में जानने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसे भी पता नहीं था कि यह डॉक्टर इस मत्स्यांगना के साथ क्या करने जा रहा है। जब यवेस जानता है कि यह उस मत्स्यांगना को मारने की डॉक्टर की योजना का हिस्सा है, फिर वह मैरी को सूचित करने के लिए उसके कमरे के पास जाता है, लेकिन डॉक्टर वहां आकर उसे पकड़ लेता है और उसे कैद भी कर लेता है। जब मैरी अपने कमरे में लौटती है तो उसे वहां यवेस का संदेश मिलता है और सारा राज भी उसके सामने खुल जाता है। वह इतनी आक्रामक हो जाती है कि वह जल्दी से अपने पिता राजा लुई के पास जाती है, लेकिन लुई इंसान से जानवर बन गया था और उसे किसी की कोई परवाह नहीं है। उसने केवल अपनी परवाह की क्योंकि वह अमर होने के बाद भी हमेशा के लिए फ्रांस का राजा बना रह सकता है। इसलिए वह शादी के लिए तैयार होने के लिए मैरी भेजता है। जब यवेस जानता है कि मैरी की शादी होने वाली है, तब वह सोचता है इसमें शायद मैरी की मर्जी है, इसलिए वह अब राजा की आज्ञा का पालन करने का निर्णय करता है। इसके विपरीत पुजारी मैरी के कमरे में जाता है और उसकी मदद के लिए तैयार हो जाता है। पुजारी मैरी से कहता है, दुल्हन की पोशाक पहनकर तुम्हें बाहर जाना होगा। मैरी वह मैरी को मुक्त करता है, उसे सैनिकों से दूर रखता है। अब मैरी दौड़ते हुए मत्स्यांगना के पास पहुंचती है, लेकिन वहां पहुंचकर उसने देखा कि यवेस मत्स्यांगना को पानी से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है। मैरी खुद को यवेस के लिए व्यक्त करती है, मुझे आपके लिए पसंद है। वह कहती है, हम दोनों बाद में शादी करेंगे अगर मैं मत्स्यांगना को यहाँ से एक ही बार में छोड़ दूं। इसके बाद हम वही जीवन बिताएंगे जो हमने सपना देखा है। यवेस अपने साथियों को आदेश देता है, यह सुनकर जहाज तैयार हो जाओ। वह स्वयं मत्स्यांगना को पुल के दूसरी ओर लाने की योजना बना।